जैमाला के दोरान दूले को पला, मिर्गी का दोडा, मच गया हलकम, घराती बाबारातियों में जम कर हुआ बवाद, दुलहन ने किया शादी से इनकार और दी आत्म हत्या करने की चेतावनी, गंटों चलती रही, पंचायत नहीं मानी, दुलहन बारात बिना दुलहन बैरन बापस लोटी, मुहमदावास से इस वक्त की सबसे बड़ी ख़वर, जैमाला के दोरान दुले को मिर्गी का दोडा पड़ गया, जिससे हलकम मच गया, जिसके बाद दुलहन ने शादी से इनका कर दिया, तुलहन के आत्म हत्या की धंकी देने पर बारात बिना दुलहन के लोट गई, तो दोस्तों नमस्कार, मैं इरशाद अली और आप देख रहे हैं, यूपी शक्तनियोन, खबर हमारी दुनिया पर, तो दोस्तों खबर जानने से पहले, यदि आपने हमारी चैनल को स सब्सक्राइब करें और फेस्डूक पर हमें फॉलो करें, उत्तर परदेश के फरुकाबाज जिले के कस्वा महमदाबाद थाना छेत्र में एक विवास हमारों में जैमाला के दोरान दुलहन को मिर्गी का दोरा पड़ गया, जिसके बाद दुलहन ने शादी से इंकार कर द लोड गयी, इस मामले की जानकारी पुलिस को नहीं दी गई, आपको बताते चनी की मामला महमदाबाद को तवाली मौला नदसा का है, यही के निवासी भूरे बाथर की पुत्री शिवानी की बारात 23 फरवरी को कानपुर से आई थी, और रात्री लगभग 9 बजे जैमाला क के दोरान अचानक दुले को मिर्गी का दोला पड़ गया, और वहे स्टेज पर ही गिर पड़ा, ये देख मौके पर अफरा तफरी मच गई, और जल्दी जल्दी लोग दुले को उठा कर बाराथ ठहराने वाली जगा पर ले गए, लगभग 10 घंटे तक सेवादारी के दुल्हा को होश आया और दोबारा जैमाला का कारिकरम संपन हुआ, सुभा फेरों के समें दुल्हन ने शादी से इनकार कर दिया, परीजनों ने दुल्हन को खूब समझाया परंतु दुल्हन नहीं मानी, यहां तक कि दुल्हन ने आत्म हत्या करने की धंकी भी देडा दि काफी देर तक पंचायत पड़ी रही, फिर कन्या पक्ष ने शादी से इनकार कर दिया, जिसके बाद बरपक्ष बिना दुल्हन के बारात लेकर घर बापस लोट गए, इस पूरे मामले की जानकारी पुलिस को नगी दी गई, तो दोस्तों जुड़े रहे हमारे साथ और द झाल